हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका RR cooking Hindi channel पे। तो आज बनाएंगे चकली और एकदम कुरकुरी सी ये चकली बनाने में बहुत ही आसान है क्योंकि ये बनाई गई है पोहा से। जी हाँ, अंदर से लेकर बाहर तक कुरकुरी क्रिस्पी ये चकली खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है। तो सिर्फ यह पूरा वीडियो देखें, रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें और इसी तरह की परफेक्ट रेसिपी हमेशा देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो पोहा चकली बनाने के लिए मैंने यहाँ पोहा लिया है। एक बाउल फिक्स कर लेना है, उसी नाप से हम सारे मेजरमेंट लेने वाले हैं। तो ये पोहा है बिल्कुल रेगुलर, जैसे हम कांदा पोहा बनाते हैं बस वही पोहा मिक्सी जार में मैंने डाल दिया है। और इसी बाउल के नाप से यानी कि हमें भुना हुआ चना भी लेना है, तो ये आधी बाउल मैंने भुना हुआ चना लिया है। ये पहले से ही रोस्टेड होता है यानी भुना हुआ होता है। तो सिर्फ पोहा के साथ इसे हम मिक्सी जार में घुमा कर अच्छे से पीस लेंगे, यानी इसका हमें आटा निकालना है। तो एक बड़ी सी परात मैंने ली है जिसमें ये मिक्सी जार में पीसा हुआ आटा हम डाल देंगे। अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप इसे छन्ने से छान सकते हैं, लेकिन मुझे कोई आवश्यकता नहीं लगती है, इसके कारण मैंने इसे छाना नहीं है। बस इसी के साथ बाउल वही सेम लिया है और 1.5 बाउल यहाँ मैंने यूज़ किया है चावल का आटा। तो चावल का आटा रेडीमेड पैकेट में भी अवेलेबल होता है या फिर आप मिक्सी जार में घुमाकर 2 बार छन्ने से अच्छे से छान कर यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ हमें ये सारे इंग्रेडिएंट्स यानी कि तीनों तरह के आटे अच्छे से मिक्स कर लेने हैं। अब मिक्सी जार लिया है जिसमें मैंने डाल दिया है धनिया 2 चम्मच, यहाँ डालेंगे हम अजवाइन 1 चम्मच, इसी के साथ जीरा 1 चम्मच और लहसुन जो 7 से 8 लहसुन की कलियां मैंने यूज़ की है ये भी इसमें डाल देनी है और इसे हम पीस लेंगे। अगर आवश्यकता लगे तो इसमें पानी डालकर भी आप पीस सकते हैं। तो यहाँ एकदम झट से ये मसाला जो है ये भी रेडी हो चुका है। अब बारी आती है मेज़रमेंट की। तो यहाँ एक बड़ा सा पतीला मैंने लिया है जिससे आटा मैं नाप लूँगी। तो पतीला आप देख सकते हैं, यही पतीला हमें यूज़ करते हुए पानी भी लेना है। तो एक फ़िक्स पतीला आप कर सकते हैं पहले। तो गैस की तरफ चलते हैं, जहाँ आपको एक मोटे तले का बर्तन या फिर कढ़ाई लेनी है जिसमें हम पानी डालेंगे। तो पानी आप देख सकते हैं वही पतीला है जैसे मैंने आटा मेज़र किया है। तो जितना आटा है उतना ही पानी यूज़ करें। तो पहले पानी डाल देना है, फिर जैसे पानी का अच्छा सा उबाल आने लगता है तब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे, कुछ इंग्रेडिएंट्स डालेंगे जिससे चकली का स्वाद है ये बढ़िया आ जाए। तो पहले तेल डाला है 2 चम्मच, इसी के साथ नमक डालेंगे 1 चम्मच और फिर बहुत सारी तिल यानी कि सफ़ेद तिल होती है, ये 3 चम्मच मैंने यहाँ डाली है। आपके हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। फिर इसमें डालेंगे हींग, तो आधा चम्मच हींग पड़ चुका है। लाल मिर्च पाउडर, जैसे आप तीखा पसंद करते हैं उस हिसाब से लाल मिर्च डाल सकते हैं। तो यहाँ मैंने 2 चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दी है और जो मिक्सी जार में पीसा हुआ मसाला है ये भी इसी वक्त हमें डाल देना है ताकि ये पानी के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए और सारा फ्लेवर इसमें उतर जाए। तो मिक्सी जार में थोड़ा सा पानी मैंने और डालकर ये मसाला पूरा निकाल लिया है।
अब इसे अच्छे से मिक्स करना है। इस समय मैंने गैस का फ्लेम हाई कर दिया है और अच्छे से मसाले मिक्स होने के बाद इसमें हम डालने वाले हैं आटा। तो आटा बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके डालें, एक साथ ना डालें, नहीं तो इसमें गुठलियाँ पड़ जाएगी, लम्स आ जाएंगे। तो आटा डालते जाए, दूसरे हाथ से ये मिक्स करते जाए। अब इस समय जैसे मैंने पूरा आटा डाल दिया है, तब गैस का फ्लेम हमें कम करना है ताकि ये नीचे तले में ना चिपके और ना ही जले। तो बस मिक्स करते जाएं। कुछ ही देर में आप देख सकते हैं जैसे हम आटा गूंदते हैं उस तरह से ये मिश्रण तैयार है। क्योंकि हमें ये गूंदना है, सिर्फ गूंदने का जो तरीका है ये हमने थोड़ा अलग से ट्राई किया है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं आटा पूरी तरह से गूंद चुका है। फिलहाल ये गर्म है। अब इस समय हम इसको थोड़ा ढक देंगे, यानी 2 मिनट के लिए सिर्फ ढकना है ताकि भाप अच्छे से निकल जाए, उसका कच्चापन टोटली निकल जाए। तो यहाँ 2 मिनट के बाद यहाँ ये आटा बिल्कुल रेडी है, थोड़ा गर्म है। इसे हम बड़ी सी परात में निकाल लेते हैं ताकि ये हम ठंडा होते ही अच्छे से मसल सके। तो यहाँ परात में मैंने डाल दिया है और जैसे ही ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा इसे हम अच्छे से मसलेंगे, यानी ये पूरा आटा बाइंडिंग पकड़े हुए हमें चाहिए। जैसे ये पूरा बाइंडिंग पकड़ेगा तभी चकलियाँ बहुत ही परफेक्ट निकलती है। तो ये गर्म है, इसके कारण मैंने हाथों को पानी लगाते हुए इसे मसला है। अगर आटा ज़्यादा गर्म लगे तो आप ग्लास का भी यूज़ कर सकते हैं, यानी ग्लास के बॉटम पे तेल लगा लें और अच्छे से मैश करते जाएं। तो यहाँ कुछ ही देर में ये थोड़ा ठंडा होने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं आटा बढ़िया सा लग चुका है और हाथों से अच्छे से ये मसलते हुए गूंदा जा रहा है। तो आटा बिल्कुल रेडी हो चुका है चकलियाँ निकालने के लिए। अगर चेक करें तो ये बिल्कुल सख्त नहीं है, ना ही एकदम मुलायम है, एकदम बढ़िया सा आटा लग चुका है। अब चकली निकालने के लिए यहाँ मैं मोल्ड यूज़ कर रही हूँ, जिसकी ये जो चकती है आप देख सकते हैं चकली के शेप की है। बस ऑयल से ग्रीस करते हुए साचा यानी कि मोल्ड रेडी रखें। मोल्ड में जितना आटा बैठेगा उसको निकाल कर उसे अच्छे से पहले मसले। मसलने के बाद ये अच्छा खासा सॉफ्ट हो जाता है, तब मोल्ड में इसे भर दे और मोल्ड में भरते हुए मोल्ड को क्लोज़ करें। और क्लोज़ करने के बाद इसकी जो चकलियाँ निकालनी हैं तो ऑयल गरम करने के लिए पहले ही गैस पर रख दे। दूसरी साइड में एक प्लेट में चकलियाँ निकालना स्टार्ट कर दे। तो यहाँ आप देख सकते हैं चकली कितनी परफेक्ट निकल रही है, ना टूट रही है ना ही बिखर रही है। और फ्रेंड्स हमारे महाराष्ट्र में इसे कहते हैं काटेरी चकली। तो एकदम काटेरी चकली ये बन चुकी है। इसी तरह से चकलियाँ निकाल कर रेडी रखें। ऑयल का जो टेम्परेचर है ये पहले गर्म है। जैसे ही हमने चकलियाँ डाली है तो बिल्कुल लो गैस फ्लेम मैंने कर दिया है और लो गैस फ्लेम पर ही इसे फ्राई करना है। यहाँ थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन कुरकुरा क्रिस्पी और मज़ेदार खाना है तो थोड़ा टाइम हमें यहाँ देना पड़ेगा। जैसे आप देख रहे हैं बबल्स काफ़ी निकल रहे हैं। जैसे ही ये बबल्स कम हो जाएंगे तो चकली अच्छे से फ्राई हो जाती है। सिर्फ इसे पलटाते रहिए।
कुछ ही देर में ऑयल्स के बबल कम हो जाते हैं और चकली ऊपर तैरने लगती है। तो आप समझ सकते हैं कि ये चकली पूरी तरह से फ्राई हो चुकी है। तो एकदम क्रिस्पी कुरकुरी चकली फ्राई करने के लिए कम से कम 2 से 3 मिनट लगते हैं। तो फ्रेंड्स, आसान सी कुरकुरी क्रिस्पी पोहा चकली एकदम रेडी हो चुकी है। बस इसी तरह से सारी चकलियाँ हम बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की ये पोहा चकली की रेसिपी? है ना बहुत ही बढ़िया और एकदम आसान है, हर कोई इसे बना लेगा। अगर आप फर्स्ट टाइम में इसे ट्राई करोगे तो बिल्कुल चूकेगी नहीं, बिल्कुल ये रेसिपी फेल नहीं जाएगी। तो इस बढ़िया सी पोहा चकली के लिए लाइक बनता है, तो जल्दी से वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और दिवाली ही नहीं तो साल भर में जब भी आपकी इच्छा हो ये चकली खाने की, तब आप इसे बना सकते हैं। तो है ना बहुत ही आसान सी रेसिपी। तो इतनी ही आसान और बढ़िया रेसिपीज़ अगर आपको हमेशा ही देखनी है तो RR cooking Hindi के साथ RR cooking Marathi channel को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं हमारे अगले रेसिपी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।